नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं अपने YouTube channel CrazyGyaan पर। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आप सभी को आपके एंड्रॉयड फोन में ना तीन ऐसी जबरदस्त सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं, जिन सेटिंग को अगर आप अपने किसी भी एंड्रॉयड फोन में कर लेते हैं ना, उसके बाद आपके फ़ोन में अगर एक जीबी डेटा है, डेढ़ जीबी डेटा है, दो जीबी डेटा है और उस इंटरनेट को आप पूरे दिन मज़े से चलाना चाहते हैं ना, यानी आप जितना भी गेम खेलना चाहते हैं, मूवी डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर ऑनलाइन वीडियो देखना चाहते हैं ना, ये सब आसानी से आप कर सकते हैं। एप्लीकेशन, गेम वगैरह सबको डाउनलोड कर सकते हैं उसी एक जीबी डेढ़ जीबी डेटा में। अगर आप अपने फ़ोन के इंटरनेट को बचा के ना अपने फ़ोन में ज़्यादा इंटरनेट चलाना चाहते हैं ना, तो इन तीनों ट्रिक को आप अपने अपने फ़ोन में ज़रूर से कर लीजिएगा। तो अगर आप जानना चाहते हैं ये तीनों सेटिंग कौन सी है, तो चलिए अब जल्दी से करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आप सभी को एक छोटा सा काम करना है। तो अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है ना, तो लाइक के बटन पर क्लिक करके सबसे पहले आपको इस वीडियो को लाइक करना है। उसके बाद अगर आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो लाल कलर के SUBSCRIBE के बटन के ऊपर क्लिक करके आपको चैनल को भी SUBSCRIBE कर लेना है। बगल में आप सभी को एक छोटा सा घंटी नजर आएगा, इसको आपको दबा के ऑल के ऊपर आपको सेट करना है। फिर आपको नीचे जाके एक छोटा सा कमेंट भी लिख देना है और कमेंट में आप सभी को लिख देना है नाइस ट्रिक, ठीक है। तो यहाँ पर आपको नाइस ट्रिक लिख देना है और जैसे ही आप नाइस ट्रिक लिख देंगे ना, तो इसको आप सभी को सेंड करना है। अब ये सेंड करने के बाद चलिए मैं आपको बता देता हूँ ये कौन सी ट्रिक है। दोस्तों, अपने फोन में एक जीबी या फिर डेढ़ जीबी डेटा को ना पूरे दिन मजे से यूज करने के लिए, मजे से इंटरनेट चलाने के लिए अपने फोन में आपको तीन सेटिंग करनी पड़ेगी। अब ये तीन सेटिंग अगर आप अपने फोन में कर लेते हैं ना, तो आप अपने फोन में कम जीबी में ज्यादा इंटरनेट का यूज कर सकते हैं। अब पहले नंबर की जो सेटिंग है वो आपको अपने YouTube application में करनी है, ठीक है। तो आप सभी को अपना YouTube open करना है, अपने प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है, फिर आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको डाउनलोड्स के ऊपर क्लिक करना है और डाउनलोड क्वालिटी के ऊपर आपको क्लिक करके यहाँ पर आपको आस्क ईच टाइम के ऊपर क्लिक करना है या फिर आपको 360p के ऊपर क्लिक कर देना है। इससे होगा क्या कि आपने अपने फोन में जो भी YouTube पे वीडियो डाउनलोड की होगी ना, जब वो री डाउनलोड होगा, दोबारा से डाउनलोड होगा, तो ज़्यादा हैवी क्वालिटी में डाउनलोड नहीं होगा, सिर्फ 360p पे डाउनलोड होगा, जो कि एक वॉचेबल प्रिंट होता है, ठीक है। इससे आपके फोन का इंटरनेट भी बचेगा, डेटा भी बचेगा। तो चलिए अब मैं आपको दूसरी सेटिंग के बारे में बता देता हूँ। जो आपको दूसरी सेटिंग करनी है ना, वो आपको अपने गूगल क्रोम में करनी है। हम सभी अपने फ़ोन में किसी भी वेबसाइट को सर्च करने के लिए ज़्यादातर गूगल क्रोम का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद थ्री डॉट के ऊपर आपको क्लिक करना है, सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा लाइट मोड का, ठीक है। तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब ये जो ऑप्शन है ऑफ रहेगा, ठीक है, इस तरीके से ऑफ रहेगा, तो आपको इसे ऑन करना है। इसे ऑन करते ही यहाँ पर लिखा गया है कि इसे ऑन करते ही आपके फ़ोन में जो वेबसाइट है, जो पेजेस है ना, वो ज़्यादा तेजी के साथ लोड होंगे और वहाँ पर जो आपका इंटरनेट है वो भी यहाँ पर सेव होगा। कितना सेव होगा यहाँ पर वो देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इसे भी आपको ऑन कर देना है ताकि आपका इंटरनेट बच सके। अब तीसरे नंबर की जो सेटिंग है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग है। हम सभी के फ़ोन में सेटिंग पहले से होती है, लेकिन कुछ लोग इस सेटिंग का यूज़ करते हैं, जबकि इस सेटिंग को हम सभी को यूज़ करना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा, हम सभी के फ़ोन में ना लगभग सभी फ़ोन में सिक्योरिटी नाम की एप्लीकेशन होती है, ठीक है। अगर नहीं है तो आप सभी को अपने सेटिंग में डेटा यूजेस को ढूंढ लेना है, ठीक है, इस सेटिंग को ढूंढ लेना है। उसके बाद आपको सेट डेटा यूजेस के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सेट करना है कि आपके पास कितना जीबी है, ठीक है। अगर आपके पास एक जीबी है, डेढ़ जीबी है, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको जीबी को सेलेक्ट करना है, ओके करना है। जैसे आप ओके करेंगे तो यहाँ पर आपको रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है, बैकग्राउंड कनेक्शन के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे आप बैकग्राउंड के ऊपर क्लिक करते हैं ना, तो आपके फ़ोन में जितनी भी एप्लीकेशन है ना, ये सारी की सारी एप्लीकेशन आपके बैकग्राउंड में आपके इंटरनेट को आपकी परमिशन के बिना यूज करती हैं। तो यहाँ पर आपको वो एप्लीकेशन को बंद कर देना है ना, जिन एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में यूज नहीं करते या फिर कम यूज करते हैं, ठीक है। इस तरीके से जब बंद कर देंगे ना, तो आपके फ़ोन में जो इंटरनेट है वो बचने लगेगा। तो इस तरीके से इन तीनों सेटिंग को करके आप अपने फ़ोन में काफ़ी ज़्यादा इंटरनेट को बचा सकते हैं और कम जीबी में आप अपने फ़ोन में ज़्यादा इंटरनेट का मज़ा उठा सकते हैं।